Hello friends, welcome back to the channel. मैं खुशी और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स, और आशा करती हूँ आप सब बहुत ही अच्छे हो। इस आशा के साथ मैं अपनी वीडियो शुरू करती हूँ फ्रेंड्स। तो मेरा टॉपिक आज आपके साथ बात करने का, ये जो changeri की प्लांट आप देख रहे हो, ये पौधा है, बहुत ही मेडिसिनल गुणों से भरपूर है। ये changeri की पौधा है, इसको हिंदी में तीन पत्तियाँ बोलते हैं, इसको खट्टा मीठा भी बोलते हैं, इसको हम बंगालीज बोलते हैं keshtupata, और इंग्लिश में बोलते हैं indiansorrel, और इसके साइंटिफिक नेम है ऑक्सिलिस कॉर्निकुलाटा। ठीक है, ये बहुत ही अच्छी मेडिसिनल गुणों से भरपूर है और जो कि नेचर ने हमको फ्री में दे चुका है, जो बहुत सारे रोगों में इस ये बहुत ही कारगर है। तो मैं अपनी पॉट की सफाई करने के लिए आई थी और देखा कि मेरी पूरी पॉट ही इस प्लांट से, इस पौधे से भर चुका है। ये एक बहुत ही अच्छी प्लांट है। आपने भी आपने भी शायद जो भी gardening करते हैं तो उन बहनों ने भी देखा होगा, वो गार्डनर्स भी आप सभी ने देखा होगा कि आपकी जो जो भी प्लांट आप लगाते हो कभी-कभी साइड से ये उठा हुआ होता है, तो हमें इसको नहीं फेंकना है, बल्कि इसको हमें काम में लाना है। ठीक है, तो मैं भी आज इसकी एक पैक बनाऊंगी, तो इसलिए सोचा ये वीडियो आपके साथ शेयर कर लूँ फ्रेंड्स। तो ये जो पौधा है फ्रेंड्स, ये इसकी जो गुण है बहुत ही अच्छी गुणों से भरपूर है। पहला तो गुण है इसकी, जिन बहनों को जो आ, मेरी बहन पीरियड्स में बहुत ज़्यादा उनको ब्लीडिंग होती है, उनमें भी ये बहुत ज़्यादा कारगर है। इसको आप पीस के थोड़ी सी मिश्री मिला के अगर आप पीते रहो तो इसके काढ़ा बना के पीते रहो, या फिर ऐसे ही आप पी सकते हो, तो आपकी जो ये जो प्रॉब्लम है ये नेचुरली ख़त्म हो जाता है। ठीक है, तो इसको आप ऐसे यूज़ कर सकते हो। ये जिनको भी बाल झड़ने की प्रॉब्लम होती है या फिर एकदम बाल इतना ज़्यादा उठ जाती है कि आप जितना भी कोशिश कर लो आपकी बाल नहीं लौटते। ठीक है, तो उसके उन सभी भाई बहन के लिए ये जो पौधा है इसको आप यूज़ कर ही सकते हो, कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बहुत ही अच्छी तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हो फ्रेंड्स। इनको कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ इनकी पत्तियों को तोड़ दो, तोड़ के आप इसकी एक पेस्ट बना लो। आपकी जहाँ जहाँ बालों की प्रॉब्लम है, जहाँ आपके सिर में अगर बोलते हैं ना कि एकदम उठ गया है, एकदम जो जिस जगह पे बाल नहीं उठ रहा उस जगह पे अगर आप इस इसकी जो लेप लगाते हो तो बहुत ही अच्छी होती है। ये जो नुस्खा है ये हमारी माँ दादी माँ भी यूज़ करती थी, जब भी हमारे बाल को ऐसे बालों की प्रॉब्लम होती थी तो उन्होंने भी हमको भी ये जो changeri की पौधा है इसकी पेस्ट बना के इसके लेप बना के बालों में लगाते थे। तो इसका पैक बना के आप अपने बालों पे लगा सकते हो, जो कि बहुत ही कारगर है। बाल झड़ने में आपको रोकता है बाल और बालों को एकदम लंबा घना काला करने में भी मदद करता है। तो एक नेचुरल तरीका है बालों को झड़ने से रोकने का। ये keshtupata हम बोलते हैं, बहुत ही अच्छी होती है। ये आप अपने खाने में भी यूज़ कर सकते हो। हम लोग बहुत सारी चटनियाँ खाते हैं, खट्टा मीठा चटनियाँ खाते हैं, तो इसके लिए भी इस पत्तियों को आप अपनी सब्ज़ी में भी इस्तेमाल कर सकते हो। बहुत ही खट्टा है और बहुत सारे रोगों से, जैसे कि अगर आपको जो डाइजेशन की प्रॉब्लम है उस पर अगर आप इसको खाते हो, सब्ज़ी के साथ ही खाओ या फिर पेस्ट बना के या फिर भरता बना के, चटनी बना के भी खा सकते हो, तो ये बहुत ही लाभदायी है। आपकी जो जो डाइजेशन की जो प्रॉब्लम है उसको ठीक करता है, ठीक है। और फिर फ्रेंड्स इसकी और एक बहुत ही अच्छी जो यूज़ है वो है अगर आपको मस्सा है, ठीक है, हम बहुत सारे लोगों को ऐसे होता मस्सा है, हम लोग केमिकल वाला दवाई यूज़ करते हैं, फिर से वो ठीक होती है लेकिन फिर से लौट के आ जाती है। लेकिन इसकी अगर इसको, इसकी लेप अब लगाओ आपकी जहाँ मस्सा है वहाँ, तो नेचुरली ही अपने आप ही झड़ जाते हैं। तो ये एक बहुत ही कारगर है मस्सा में। और फिर फ्रेंड्स इसको आप स्किन के लिए भी यूज़ कर सकते हो। अगर आप उपटन बनाते हो, कोई भी उपटन बनाते हो, उसके साथ आप इस पत्तियों को, कुछ पत्तियों को तोड़ के आप उसको रस निकाल के आप अपने उपटन में यूज़ कर लो। आपकी चेहरे की जो झरी, जो, जो झुइया होती है, जो झाड़ियाँ होती है, जो एक समय होने के साथ साथ, जिसकी एज होने के साथ साथ आफ्टर थर्टी या थर्टी फाइव ईयर्स बाद देख, आप देखोगे कि आपकी स्किन में थोड़ी सी रिंकल्स पड़ने लगती है, झाइयाँ होने लगती है, तो इनमें भी ये बहुत ही कारगर है। कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है फ्रेंड्स, आप यूज़ करके देख ही सकते हो, फुल्ली नेचुरल है। तो इसलिए मैंने सोचा ये वीडियो आपके साथ शेयर करूँ। एक्चुअली मैं इसकी बालों के लिए मैं भी पैक बनाऊँगी क्योंकि इतनी सारी प्लांट हो चुकी है और ये बहुत ही ईजी to grow plant है। इसकी येलो कलर की फ्लावर होती है, आपने शायद देखा होगा थंबनेल पे, और इसकी शीट भी होती है, शीट से भी आप इसको ग्रो कर सकते हो। तो इतनी फ़ायदेमंद जो प्लांट है उसको हम क्यों ना ग्रो करें, हम इसको क्यों फेंकें? उसको बिल्कुल भी फेंकना मत, उसको आप अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में आप इसको यूज़ करो, बहुत ही फ़ायदेमंद है। और फिर फ्रेंड्स आप इसकी जो आप अपने, अगर आपके दांत पीले हैं, आपके दांतों में पीलापन है, तो अगर आप इसकी रस निकाल के थोड़ी सी नमक मिला के आप अपने दांतों की साफ़ करो तो आपके दांत एकदम एकदम सफ़ेद कलर की हो जाती है। तो बहुत सारे इसके फ़ायदे हैं, तो आप इसका यूज़ कर ही सकते हो। और आप देख सकते हो मेरी ये पूरी पॉट ही भर चुका है, तो मैं इसको नहीं फेंकूंगी, कुछ कुछ पत्तियों को लेके मैं लेके मैं इसकी एक हेयर पैक बनाऊंगी। हेयर पैक अगर बनाते हो फ्रेंड्स, कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ इन पत्तियों को तोड़ दो, तोड़ के थोड़ी सी मेथी मिला के आप इसके पैक बना लो। आपकी हेयर की जो प्रॉब्लम है, जो जो भी आपकी हेयर झड़ने की प्रॉब्लम प्रॉब्लम है, आपकी डेंड्रफ की प्रॉब्लम है, बाल जो काल, काला किसी के बाल होते हैं ना ऐसे एकदम काला नहीं होता है, ब्लैक नहीं होता है, तो उनके बालों के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद है अगर रेगुलरली आप इसका इस्तेमाल करो। तो मैं भी यूज़ करूँगी आज। तो फ्रेंड्स आशा करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आए। अगर थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ एक लाइक देना और मेरे चैनल पे बने रहिए। इस तरीके से ही आप छोटी मोटी gardening कर सकते हो और आपके घर की शोभा भी बढ़ाते हैं। देखो कितना खूबसूरत लग रहा है, एकदम ग्रीन और येलो कलर के छोटे छोटे फ्लावर्स। तो फ्लावर्स फ्रेंड्स, फ्लावर्स ये येलो कलर की है, लेकिन इसकी बैंगनी कलर की फ्लावर भी होती है। ये दोनों ही सेम पत्तियां है, तो आप इसको यूज़ में ला सकते हो। तो फ्रेंड्स, मेरी ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट्स करके बताना। कोई भी क्वेश्चन हो तो मुझे बताना। और चारों तरफ ग्रीन बनाइए, अपना ध्यान रखिए। इसी बात के साथ मैं अपनी वीडियो ख़त्म करती हूँ। मेरी वीडियोस को देखने के लिए और इतनी इतनी अच्छी कमेंट्स देने के लिए आप सभी दोस्तों का, सभी व्यूअर्स का बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you.